किसी ने बड़ी कमाल की बात कही है दोस्तों, कभी न हार मानने की आदत एक दिन जीतने की आदत बन जाती है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है धर्मेंद्र वर्मा और आप देख रहे हैं आपका YouTube channel Verma technical learning. आज का हमारा टॉपिक है दोस्तों KBC quiz in Hindi. KBC का फुल फॉर्म होता है दोस्तों कौन बनेगा करोड़पति। इस वीडियो में मैं 10 क्वेश्चन कवर करने वाला हूं, तो वीडियो को जरा सा भी पॉज मत कीजिएगा। अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो वीडियो बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाला है। वीडियो पसंद आता है दोस्तों तो वीडियो को एक लाइक कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पे आ ही गए दोस्तों तो प्लीज़ सपोर्ट करके सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। साथ में आप बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर नए लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचते रहे। तो अर्थव्यवस्था के संदर्भ में प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष इनमें से क्या है? कर, बैंक खाता, घाटा या फिर मुद्रा स्फीति। राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? कर आ जाएगा। अर्थव्यवस्था के संदर्भ में प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष इनमें से क्या है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? कर। ऑप्शन नंबर ए को आप लोगों को याद रखना है। सेकंड क्वेश्चन देखिए, दीपा करमाकर ने 2016 ओलंपिक में किस खेल में भारत का प्रतिनिधित्व किया था? शतरंज, बैडमिंटन, जिम्नास्टिक्स या फिर टेनिस। राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? जिम्नास्टिक्स। ऑप्शन नंबर सी को आप लोगों को याद रखना है। दीपा कर्माकर ने 2016 ओलंपिक में किस खेल में भारत का प्रतिनिधित्व किया था? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? जिम्नास्टिक्स। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन मैंने लिया है, इनमें से कौन सा मसाला वास्तव में सूखी पंक्तियां होती है? करौंदी, जावित्री, दालचीनी, कस्तूरी मेथी। राइट आंसर क्या है दोस्तों? कसूरी मेथी। ऑप्शन नंबर डी को आप लोग याद रखोगे। इनमें से कौन सा मसाला वास्तव में सूखी पत्तियां होती है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा दोस्तों? कसूरी मेथी। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, किस शहर का नाम बदलकर गुरुग्राम रख दिया गया है? गुड़गांव, गंगानगर, गुवाहाटी या फिर गंगटोक। राइट आंसर सभी लोग जानते हैं दोस्तों, गुड़गांव। ऑप्शन नंबर ए को आप लोगों को याद रखना है। किस शहर का नाम बदलकर गुरुग्राम रख दिया गया है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? गुड़गांव। ऑप्शन नंबर ए को आप लोग इसमें याद रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इनमें से किस खेल जगत के शख्सियत पर अब तक कोई फीचर फिल्म नहीं बनी है? Mary Kom, Sania Mirza, Milkha Singh, Mahendra Singh Dhoni. Right answer सभी लोग जानते हैं दोस्तों, सानिया मिर्जा। इनमें से किस खेल जगत के शख्सियत पर अपने अब तक कोई पिक्चर फिल्म नहीं बनी है? तो राइट आंसर सभी लोग जानते हैं दोस्तों, सानिया मिर्जा। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, इस भारतीय प्रधानमंत्रियों में से कौन सा आज के गुजरात में पैदा हुआ था? मोरारजी देसाई, चौ-, चौधरी चरण सिंह, इंद्र कुमार गुजराल या फिर गुलजारी लाल नंदा। राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? Morarji Desai. Option number A को आप लोग इसमें याद रखोगे। अगला क्वेश्चन, माघ के महीने में किस दिन मनाया जाता है?
जिसमें भक्त मौन व्रत का पालन करते हैं? प्रतिपदा, एकादशी, अमावस्या, पूर्णिमा। करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? अमावस्या। ऑप्शन नंबर सी को आप लोगों को याद रखना है। माघ के महीने में किस दिन मनाया जाता है जिसमें भक्त मौन व्रत का पालन करते हैं? करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? अमावस्या। ऑप्शन नंबर सी को आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन, भारतीय स्वीट का नाम पाने के लिए आप किस शब्दों का हलवा से पहले जोड़ सकते हैं? राज, सोहन, राहुल, प्रेम। करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? सोहन आ जाएगा। भारतीय स्वीट का नाम पाने के लिए आप किस शब्द को हलवा से पहले जोड़ सकते हैं? तो आंसर में क्या टिक मार्क करोगे? सोहन। ऑप्शन नंबर बी को आप लोग याद रखोगे। अगला क्वेश्चन देखिए, इन तीर्थ स्थलों में से कौन सा समुद्र के सबसे निकट है? द्वारिका, अमरनाथ, बोध गया या फिर उज्जैन। राइट आंसर सभी लोग जानते हैं दोस्तों, द्वारिका। इस तीर्थ स्थलों में से कौन सा समुद्र के सबसे निकट है? तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? द्वारिका। ऑप्शन नंबर ए को आप लोग याद रखोगे। अगला क्वेश्चन देखिए, इन खेलों में से किस टीम का ऑल आउट और न आउट टीम का इस्तेमाल किया जाता है? बैडमिंटन, कबड्डी, हॉकी या फिर फुटबॉल। करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? कबड्डी आ जाएगा। इन खेलों में से किस टीम का ऑल आउट और ना आउट टीम का इस्तेमाल किया जाता है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? कबड्डी। ऑप्शन नंबर बी को आप लोग इसमें याद रखोगे। I hope दोस्तों वीडियो आप लोगों को यूजफुल लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल पे आई गए दोस्तों तो प्लीज़ सपोर्ट करके सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। साथ में आप बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर नए लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचते रहे। मैं मिलता हूं अगला वीडियो में, तब तक के।